हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cryptocurrencies के बारे में। क्रिप्टो मार्केट लगातार फॉल बनाए हुए है दोस्तों। अगर पिछले कुछ दिनों में देखें, सात आठ दिन में, तो बहुत सारी cryptocurrency फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा गिर चुकी हैं। कोई कोई cryptocurrency तो ऐसी हैं जिन्होंने अपने इन्वेस्टर को टोटल बर्बाद करके रख दिया है। तो हम बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों कि अगर आप देखेंगे दोस्तों कि bitcoin जैसी cryptocurrency अगर पिछले सेवन डे का रिटर्न देखें आप, तो सात दिन में पिछले करीब बत्तीस परसेंट से ज़्यादा का फॉल bitcoin में आ चुका है। करीब छब्बीस सौ सत्ताईस हज़ार डॉलर के आसपास की प्राइस चल रही है। अगर एक महीने पहले ही देखें तो चवालीस हज़ार डॉलर के आसपास इसकी प्राइस थी। इथीरियम की बात करें जो टॉप टू cryptocurrencies में आता है, सेकंड नंबर पे आता है दोस्तों, उसकी बात करें तो वो उसकी प्राइस भी अठारह सौ डॉलर के आसपास पहुंच गई है। अभी कुछ दस दिन पहले इसकी प्राइस लगभग पैंतीस सौ डॉलर के आसपास थी, तो लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास का फॉल इनमें लगातार अगर देखा जाए तो एक महीने में आया है। बाकी जो भी बड़ी बड़ी cryptocurrency सब के सब में लगातार फॉल बना हुआ है। इवन अगर आप देखिए ये Binance का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, अगर आप इस पर देखेंगे तो आज अगर अभी टॉप गेनर में भी देखेंगे दोस्तों, टॉप गेनर्स जो होते हैं उसका मतलब ये है कि आज कौन सी cryptocurrency सबसे ज़्यादा भागी है, तो उसमें भी देखेंगे तो पहले नंबर पर वो cryptocurrency है जिसमें सबसे कम फॉल हुआ है, यानी कि इस करेंसी में पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट का निगेटिव रिटर्न है, तब जाके ये टॉप गेनर में है। तो यानी कोई भी cryptocurrency भी Binance प्लेटफॉर्म पर जो भी लिस्टेड crypto है उनमें कोई भी ऐसा नहीं है जो कि बढ़ रहा हो, सबके सब cryptocurrencies गिर रही हैं दोस्तों। तो अब बात करेंगे इस वीडियो में कि आगे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो अगर देख देखेंगे आप दोस्तों कि सबके सब crypto का मार्केट कैपिटलाई मार्केट कैप जो भी था टोटल ओवरऑल लगभग दोस्तों फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा डूब चुका है, यानी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का फॉल ऑलमोस्ट cryptocurrencies में आ चुका है। छब्बीस हज़ार डॉलर पे bitcoin अट्रैक्टिव लगता है नहीं लगता है, ये सब देखेंगे दोस्तों। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी cryptocurrency के बारे में जो अगर बात करें कि पिछले एक घंटे में सॉरी एक दिन में पिछले एक दिन में इस cryptocurrency ने अपने इन्वेस्टर को कंगाल बना दिया है। अगर आपने इसमें एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया होता एक दिन पहले तो उसकी वैल्यू करीब डेढ़ दो हज़ार रुपये रह गई होती, यानी सत्तानवे परसेंट से ज़्यादा crypto फॉल हो गया। इसीलिए दोस्तों कहते हैं कि क्रिप्टो मार्केट बहुत ही रिस्की मार्केट है। यहाँ पर लोअर सर्किट अपर सर्किट जैसा कोई वो रूल नहीं होता है, यहाँ पर लगातार मार्केट चलता रहता है। एक दिन में को, कोई cryptocurrency बहुत सारे परसेंटेज भाग भी जाती हैं और कोई कोई cryptocurrency ऐसी होती है जिनमें बर्बाद भी हो जाते हैं लोग। तो हम बात करेंगे दोस्तों luna के बारे में। luna जैसा कि नाम है, करंट में तो नाम ऐसा हो कि जिसको बिल्कुल भी luna, तो अगर देखेंगे आप luna को तो luna का देखिए, luna और Binance यू एस डी का चार्ट अगर हम देखें दोस्तों, इवन अगर हम यू एस डी टी में भी इसका पेयर देख लेते हैं एक मिनट, तो यू एस डी टी में अगर दोस्तों इसका पेयर देखें तो करीब यू एस डी टी में इसकी प्राइस जो चल रही है दोस्तों, तो दोस्तों आप ये अभी luna यू एस डी टी का चार्ट देख रहे हैं, ये Binance पर हम आपको चार्ट दिखा रहे हैं। तो अगर दोस्तों अगर आप देखेंगे नीचे ये इस डेट को नोटिस कीजिएगा, थोड़ा मैं इसको नीचे करता हूँ तो आपको क्लियर समझ में आएगा। अगर इस दिन देखें, देखिए चार मई के दिन ये luna यू एस डी टी की अगर प्राइस देखेंगे तो लगभग अट्ठासी के आसपास थी, अट्ठासी यू एस डी टी की प्राइस थी। और करंट प्राइस अगर आप देखें तो दोस्तों point one eight point one eight का मतलब समझ रहे हैं, point one eight U S D T. Even अगर कुछ दिन और अगर नौ मई की बात करें, आज दोस्तों बारह मई है, यानी तीन दिन पहले की बात करें तो इसकी प्राइस थी कितनी, सिक्सटी फाइव यू एस डी टी के आसपास थी, सिक्सटी फाइव से पॉइंट वन एट, यानी कि अगर आपने कितना भी पैसा डाला होता है इसमें अट्ठानवे परसेंट यहाँ पर ड्रॉ डाउन हो चुका है दोस्तों। आप इसको इस तरीके से समझिए कि अगर एक लाख डाला है किसी ने तो अंठानवे हज़ार रुपये का लॉस उसका चल रहा है इस टाइम पे, अंठानवे हज़ार से भी ज़्यादा का। तो आप समझ सकते हैं, इसीलिए हमेशा कहते हैं दोस्तों क्रिप्टो मार्केट में इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। अब दोस्तों बहुत सारे लोग इस चक्कर में पड़े होंगे कि इसमें अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि अभी वो हाई, इसको देखेंगे चार दिन पहले सौ पे था, अभी पॉइंट वन सेवन पे था, इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए, बहुत अच्छी प्राइस में मिल जाएगा, कुछ तो इन्वेस्ट कर ही दें, तो बिल्कुल सही है, कुछ इन्वेस्ट कर दीजिए, उतना इन्वेस्ट करिए दोस्तों जिससे आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो भी डूब जाए तो आपको एक परसेंट भी फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन अभी ये cryptocurrency दोस्तों इस तरीके की हो चुकी है कि इसमें अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप अपनी हार्ड अर्न मनी लगा दें और वो कुछ टाइम में डबल हो जाए, तो नो डाउट क्रिप्टो मार्केट में कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा दोस्तों, क्योंकि कोई भी कोई भी चीज़ चाहे स्टॉक मार्केट में हो क्रिप्टो मार्केट में, सब चीज़ें सिमिलर एक ही तरीके से काम करती हैं, चाहे वो technical एनालिसिस हो या फिर कोई फंडामेंटल एनालिसिस हो दोस्तों। तो अगर कोई भी स्टॉक या करेंसी इतनी गिर चुकी है कि अपने अट्ठानवे परसेंट ड्रॉडाउन उसमें हो चुका है, तो ज़रूर कुछ ना कुछ बैक पीछे ऐसा चल रहा है कि जिसमें रिकवर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं इस तरीके की चीज़ों में दोस्तों। लेकिन फिर भी आपका फेथ है तो मैं हम आपको बोलूँगा कि सिर्फ उतना ही इन्वेस्ट कीजिए दोस्तों जिससे आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा हो, चाहे वो सौ रुपये हो। अगर आप बहुत पैसा है आपके पास, आपको एक लाख रुपये से फ़र्क नहीं पड़ता है, तो वो आप अगर दान देना चाहते हैं तो बिल्कुल यहाँ पर करिए, अदरवाइज़ बिल्कुल भी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। अगर आप इसकी मार्केट कैप कैप की बात करें दोस्तों, तो ये कॉइन मार्केट कैप पे देखेंगे तो इसका मार्केट कैप अगर देखेंगे, देखिए देखिए दोस्तों सत्तानवे परसेंट डाउन हो चुका है, सत्तानवे परसेंट पिछले ट्वेंटी फोर आवर्स की अगर बात करें मार्केट कैप, इसका fully diluted market cap market cap में गिरावट दो सौ अठहत्तर परसेंट की है। तो नॉर्मल सी बात है कि ये दो चार लोग मिलके नहीं करते हैं कि आप हम जैसे लोग कुछ खरीदारी कर रहे हैं, बे, बेच रहे हैं, तो उससे नहीं हो रहा है। ऑब्वियस सी बात है इसमें बहुत बड़ी बड़ी सेलिंग चल रही है, तो इसको ज़रा समझिए, ज़रूरी नहीं है। और दूसरी बात दोस्तों ये होती है कि अगर आपको कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस भी यहाँ पर नज़र आ रहा होता तब भी आप थोड़ा सा देख के चलते इसमें, लेकिन यहाँ पर कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं है दोस्तों। अपने ऑल टाइम लो पे ये पहुँच चुकी है। इसका जो लो था जब स्टार्टिंग में ही आया था तो पॉइंट टू सेवन के आसपास यू एस डी टी के आसपास से इसका लो था, और दोस्तों अभी इसकी प्राइस पॉइंट वन सेवन चल रही है। तो आप समझ सकते हैं कि ऑल टाइम लो मतलब स्टार्टिंग से जब से ये इसकी लिस्टिंग हुई तब से उसको भी ब्रेक कर चुका है दोस्तों। तो बिल्कुल भी इससे थोड़ा अवॉइड करिए। इन्वेस्टमेंट करने का मन ही है आपको ये लालच आता है कि चार दिन पहले सौ पे था यार, कहीं दोबारा से अगर बीस तीस पर भी भाग गया तो मज़ा आ जाएगा। तो अगर उस तरीके की थिंकिंग है दोस्तों तो उसको थोड़ा संभालिए, और अगर फिर भी मन नहीं माने तो उतना ही इन्वेस्ट कीजिए जिससे ये आप मान के चलिए कि ये वो जाने वाला है, आप उतना मान के चलिए। अगर उस तरीके से कर सकते हैं तो फिर आगे बढ़िए इसमें, अदरवाइज़ बिल्कुल इसको इग्नोर करिए दोस्तों।
इसको इग्नोर करके चलिए दोस्तों। तो दोस्तों बस मैं आपको यही बताना चाहता था कि क्रिप्टो मार्केट में अभी तक आपने ऐसे वीडियो देखे होंगे कि चार दिन में करोड़पति बन गए, एक दिन में करोड़पति बन गए, लेकिन इस तरीके की चीज़ें भी बताना ज़रूरी हैं कि ऐसा भी होता है कि एक दिन में अगर आप कितना भी आपकी जो हार्ड अर्न मनी है वो डालते हैं तो एक दिन में वो साफ भी हो सकती है क्रिप्टो मार्केट में। तो इसलिए क्रिप्टो मार्केट बहुत रिस्की है, मैं आपसे हमेशा कहता हूँ बहुत सोच समझ के इन्वेस्ट करिए यहाँ पर। और जब तक रेगुलेटरी कोई बॉडी नहीं आती तब तक तो और भी ज़्यादा रिस्की हो सकता है दोस्तों। अगर इंडियन मार्केट में बात करें तो अभी कोई रेगुलेटर नहीं है crypto currency का, तो वो भी एक अलग चैलेंज है। तो इन सब बातों को ध्यान में रख रखते हुए मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि क्रिप्टो में सिर्फ उतना ही इन्वेस्ट कीजिए, फिर से बोल रहा हूँ, जितने की आपको ज़रूरत ना हो, आपको लगे कि हाँ ठीक है मैं इतना दाव पे लगा सकता हूँ और ये चला भी गया तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अल्टीमेटली बात यही है दोस्तों। चलिए आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस पर जो भी अपडेट होगी आपको मिलती रहेगी दोस्तों। अपना ख्याल रखिए। Thank you so much, good.